मैं आपके माध्यम से सरकारेयों सदन का ध्यान देश के एक महत्पुन विशे के और आक्रशित करना चाहता हूँ माननी सभापती महदई देश भर में बोर्वेल और ट्यूबेल के खुले गड़ों में गिरने से न जाने कितने ही मासुम जिन्दगियां कि किलकारियां हमेशा मेश काटू पत्ती गाउं में बोर्वेल में गिरे दो वर्षी बालक सुजीत को भी एंडियारेप और एश्डियारेप के टीमों की हर मुम्किन कोशिसों के बाद भी नहीं बचाये जा सका पंजाब के संग्रूर जिले में एक सो पचास पूट गेहरे बोर्वेल में गिरे तीन साल के फते वीर सिंग को भी नहीं बचाये जा सका माननी सभापती मोहदय विगत वर्ष उत्तर प्रदेश के बुलन शहर में वारानासी के पिंडारा में भी ऐसी घटनाय घटी धुई इसमें 6 साल की मासुम बच्ची 13 वर्षी अनिकेत यादो की भी मोत हो गई हर्याना की हलदेडी गाओं में 2006 में 5 वर्षी प्रिंस के 50 फूट गहरे बोर्वेल के गड़े में गिरने के बाद न्यूट टीवी चैनलों ने रेस्क्य आपरेशन के द्रेश्य लाईव दिखाये थे जिससे पूरी दुनिया का ध्यानी इस प्रकार के हाथसों की और गया जिससे यह भी उम्मिच जगी थी कि भविशे में ऐसे हाथसे सामने नहीं आएंगे परन्तु आज भी इस्तती जियों की ट्यूब अनी हुई है माननी सभापती मोहदई नेशनल क्राइम रिकार्ड्स ब्यूरो की 2015 की रिपोर्ट के नुसार साल 2014 में देश में जहां बोर्वेल में गिरने वाले बच्चों के संख्या 48 थी वहीं 2015 में बढ़कर 71 हो गई तमिल नाडू के बारे में 2014 में एक फेक्ट फाइंडिंग टीम ने ग्राम अंतराले को सुचित किया था कि इस राज्ज में 2010 से 2012 के बीच 561 बच्चे बोर्वेल में गिरे थे जो की अब यह आकड़ा हजारों में पहुँच गया है माननी सभापती महदई 2006 में हर्याना के प्रिंस बोर्वेल में से निकालने के बाद 2015 तक 16,000 से अधिक वेक्टी महलाएं और बच्चे खुले गड़े में गिरने से उनकी मोद हो चुकी है तमाम बचाव कारियोग में करोड उपे खर्च होते हैं ऐसे बयावा हाथसों को देखते हुए 2010 में सुप्रीम कोट में भी भूर्वेल के रखरकाव संबंदी निर्देश जारी किये थे मनने सबाति मोद है सवाल यह भी है कि यह भी कि आखिरकार इस प्रकार के हाथसों को रोकने के लिए कोई कड़े कदम उखाने क्यों शक्ता है मैं आपके माध्यम से अति समयदंसिल और गंबिर विशय के लिए सरकार से यह आगरह करता हूँ कि इस प्रकार के गटनाओं को रोकने के लिए दोशियों के खिलाब गड़े कानूनों का प्रावदार होना चाहिए ताकि इसी बयाओं गटनाओं का दोराओं देश में ने होट धन्यवाद